ये क्वेश्चंस मुझे हमेशा मिलता है, क्या मैं alligator gar को 3 फीट टैंक पे रख सकता हूँ? उसके साथ मैं कौन सा फिशेस रख सकता हूँ? क्या एलिगेटर फिश अटैक करता है? कौन सा फूड बेस्ट है उनके लिए? और भी बहुत क्वेश्चंस आप लोग का मन में, राइट? तो अगर आप लोग को जेन्युइन आंसर जानना है फ्रॉम ए हॉबिस्ट, तो ये वीडियो पूरा एंड तक देखिए, don't skip. Hey guys, welcome back. So आज का वीडियो है alligator gar फिश के ऊपर। एंड इससे पहले भी मैंने बहुत सारे मॉन्स्टर फिश का केयर वीडियो बनाया है, like silver arowana, tiger shovelnose, red tail catfish, pacu, giant gourami, arapaima, ठीक है। बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया इनका। एंड ये सब गाइस मेरा खुद का लाइक रियल एक्सपीरियंस, मैं इनको केयर किया हूँ तभी मैं इनका केयर वीडियो बनाया हूँ। मैं अदर्स के तरह like alright, so alligator gar fish का मैं एक शॉर्ट ब्रीफिंग दे देता हूँ। ये एक बहुत ही पुराना फिश है, डायनासोर का एज से ये फिश है, जस्ट लाइक arapaima. एंड अभी हम लोग मैक्सिमम इनको कहीं भी पब्लिक एक्वेरियम पे वगैरह में देखते हैं, 4 से 5 फीट तक की मैक्सिमम साइज़ रहता है। बट पहले का ज़माने में गाइस ये 10 to 14 feet तक भी चल जाता था। ये एक फ़ोटो आप देख सकते हैं। अभी वो बड़े साइज़ के alligator मतलब बहुत कम देखा जाता है, क्योंकि जो लोग शिकारी रहते थे एंड ओवर फिशिंग, ये बहुत ही स्पोर्ट्स का एक फूड है, बहुत लोग पकड़ के इसको खाते हैं। तो धीरे धीरे बड़े बड़े जो साइज़ का मिलता था पहले वो एक्सटिंक्ट हो गया है। अभी जो फार्म ब्रीड होता है, कुछ वाइल्ड भी रहता है, वही मिलता है, तो वो मैक्सिमम 4 से 5 फीट तक ही जाता है। एंड बाकी का गाइस देखिए इसका like water parameters and temperature, ये एक स्क्रीनशॉट है google पे, मतलब 5 साल का बच्चा भी बोल देगा। बट ये सब देख के आप इनको रख नहीं पाओगे, आपको कुछ रियल एक्सपीरियंस भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है alligator gar का, ठीक है। तो सबसे पहले इनका टाइप्स जान लीजिए। मैं गाइस पहले एक बार मिसगाइड हुआ था, मुझे कोई स्पॉटेड गार, जिनको फ्लोरिडा गार भी बोलते हैं, वो बोल के मुझे alligator gar बेच दिया था। तो मैं एक साल तक रखा, मैं सोचा कब बड़ा होगा ये, मैं सुना हूँ इनका ग्रोथ रेट फास्ट है, तो वो बढ़ ही नहीं रहा था। तो लेटर ऑन मुझे पता चला ये तो एक फ्लोरिडा गार है, ऑल्सो कॉल्ड स्पॉटेड गार। तो बाद में मुझे पता चला। तो जनरली alligator gar का 3 या 4 टाइप्स रहता है। एक होता है प्लेटिनम, बहुत कम इंडिया में आता है। एक होता है आपका नॉर्मल alligator gar, ठीक है। और एक जो जेट ब्लैक रहता है, फिर जेंटिक, और भी बहुत कुछ अभी निकल गया है, शॉर्ट बॉडी, ये मुझे ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है इंडिया पे, बट Platinum alligator gar and normal alligator gar available होता है। बाकी जो बोला मैं शॉर्ट वैरायटीज़ का, उसमें आ जाएगा Florida gar, long nose gar, spotted gar, और सबका बाद में जब मैं उनको अच्छे से केयर करूँगा, अभी भी मैं उनके ऊपर स्टडी कर रहा हूँ, तो जब मैं टाइम मिलेगा मैं उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊँगा। आज सिर्फ आप लोग फोकस कीजिए alligator gar फिश के ऊपर, ठीक है, जो सबसे बड़े होते हैं। अब बात करते हैं गाइस इसका Tanksise के ऊपर। लाइक बहुत लोग मुझे बोलता है भाई मैं 3 फीट में alligator रख सकता हूँ, क्या मैं उसके साथ arowana रख सकता हूँ? तो जैसे कि ये एक मॉन्स्टर फिश कैटेगरी में आता है एंड लार्ज स्पीसीज़ में आता है। मैं जहाँ तक देखा हूँ इसका ग्रोथ रेट एक साल में 2-2.5 फीट तक हो जाता है। ध्यान से सुनिए। तो इसका लिए मैं आपको बोलूँगा Tanksise जितना भी बड़ा लोगे उसका छोटा होगा। तो फाइनली एक पॉइंट बेस्ट रहेगा इनके लिए, minimum 10 feet by 10 feet. But still अगर इनको आप एक्वेरियम पर रखना चाहता हो, मैं मिनिमम सजेस्ट करूँगा आप 10 फीट या 8 फीट का लेंथ होना चाहिए और विड्थ भी इसका 6 फीट तक होना चाहिए एक alligator gar को लाइफ टाइम रखने के लिए। एंड अगर आप इसको जस्ट लाइक टेस्ट करना चाहते हो, लाइक कुछ दिन रखना चाहते हो, एक्सपीरियंस करना चाहते हो एक साल तक, तब आप इसको लाइक 6 फीट और 5 फीट टैंक पे भी रख सकते हो, ग्रो आउट हो जाएगा। आइदर आप कोई एक्वेरियम शॉप में इसको बेच दो या कोई दूसरे हॉबीज़ जिनके पास अच्छे रीहोमिंग के लिए सेटअप है उनको गिव अवे या दे सकते हो, ठीक है। लाइक मुझे भी बहुत जन दिया है alligator gar एंड और भी रिक्वायरमेंट आ रहा है लॉकडाउन के वजह से, कोरोना का वजह से मैं जा नहीं पा रहा हूँ, बट बहुत जल्द उनको भी मैं रेस्क्यू करूँगा। सो Tanksise आप लोग डिसाइड कीजिए। लाइक ग्रोथ रेट तो मैंने बता दिया आपको, लाइक बी प्रिपेयर अगर आप इनको बाय करते हो तो। नेक्स्ट है Tankmates, बहुत ही क्रूशियल है ये वाला पॉइंट, ध्यान से सुनिए। alligator gar जब छोटा रहता है वो कोई भी फिश के साथ रह लेगा, ठीक है, गोल्ड फिश, कोई कार्प, tiger shark, किसी के साथ भी रह लेगा। बट ग्रेजुअली धीरे धीरे जब वो बड़ा होगा, एक बीस्ट में जब ट्रांसफ़र होगा, ठीक है, 2 फीट 2.5 फीट, तब प्रॉब्लम क्रिएट होगा। धीरे धीरे वो एक एक फ़िश को अपना टैंक में जो भी है उसको मार के खाएगा। ये एकदम मैं अपना रियल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। मैं भी पहले स्टार्टिंग में कोई कार्प रखा था तो रोज़ मैं देखता था एक एक कोई गायब हो जाता था, कहाँ जाता था पता नहीं चलता था। तो एक दिन मैं सीसीटीवी में कैप्चर किया था तो उसने एक कोई को खा रहा था। एंड alligator gar का खाने का स्टाइल थोड़ा लाइक मतलब अजीब लगता है मेरे को। वो लोग पहले उसका कोई भी फिश का फेस पकड़ता है, फिर फेस से वो पूरा अंदर निगल लेता है, ठीक है। एंड वो लोग मुंह में खाना लेके कुछ देर खेलता है, लाइक इधर उधर चारों ओर टैंक में घूमेगा, उसको तरपा तरपा के मारेगा, फिर खाएगा, ठीक है, तुरंत पकड़ के निगल नहीं देता है। तो इसी के कारण मैं आपको बोलूँगा some of the best tank mates are red tail catfish, tiger shovelnose, paroon shark, arapaima, pacu ठीक है, बड़े साइज के जाइंट गोरामी एंड जो भी बड़े बड़े मॉन्स्टर फिश है which grows more than 2.5 feet to 2 feet, उनके साथ ही रखिए। सिल्वर arowana को भी मैं रेकमेंड नहीं करूँगा। बहुत लोग का मुझे लाइक मैं देखा हूँ स्टोरीज एंड पोस्ट, लाइक उनका alligator gar निगल लेता है सिल्वर arowana को या बाइट करता है, उनको डैमेज कर देता है। सो अवॉइड कीजिए उस टाइप स्टिंगरे भी आप मत रखिए, प्रॉब्लम कर सकता है। तो बड़े साइज के मॉन्स्टर फिश को साथ आप रख सकते हो, ठीक है। इनिशियली स्टार्टिंग में अगर आपको लाइक एक थोड़ा सा कम्युनिटी बनाना है, लाइक कुछ महीने के लिए अगर रखना है तो आप रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। स्टार्टिंग में वो बहुत ही शांत रहता है, ठीक है, एकदम छोटा बच्चा जैसा रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं उसका Best Food क्या है। सी गाइस, मैं जब alligator gar छोटा था मैं उनको लाइक लाइव गप्पीस देता था। आप वीडियो पे भी देख सकते हैं, लाइव फिश उनको बहुत पसंद है। उनके साथ साथ मैं श्रिम्प भी देता था, तिलापिया फिलेट भी देता था। बहुत टाइम क्या होता है, फूड जब नीचे एकदम गिर जाता है ना तो उसको लाइक ग्रैब करने में थोड़ा दिक्कत होता है। तो इसीलिए जब छोटे रहता है alligator gar, आप उनको कुछ भी खाना दो, वो थोड़ा देर लाइक ऊपर रहना चाहिए, तुरंत नीचे चल जाएगा तो उसको प्रॉब्लम होगा, ठीक है। फिर धीरे धीरे वो जब बड़ा होगा आप दूसरा फूड भी इंट्रोड्यूस कर सकते हो। छोटा फिश मार्केट में जो मिलता है उसको काट के दे सकते हो, श्रिम्प दे सकते हो, तिलापिया फिलेट तो ऑल टाइम बेस्ट है ही। अभी मेरा पास 3.5-4 फुट का alligator है, मैं उनको चारा पोना देता हूँ, फ़िश फिलेट भी कभी कभी देता हूँ, दूसरा फ़िश भी लाइव फिश कभी कभी मैं देता हूँ, बहुत रेयर, ठीक है। तो फूड के लिए ज़्यादा इशू नहीं है, बट हाँ, आप अगर छोटा साइज में alligator gar कहीं से भी बाई करते हो, थोड़ा देख के उनका हेल्थ देख के बाई कीजिएगा। बहुत टाइम alligator gar जो थोड़ा वीक रहता है उनका लाइक स्पाइन ब्रेक हो जाता है, ठीक है, फिर फीडिंग नहीं लेता है, अनक्वारंटाइन फिश बहुत लोग बेचता है, तो थोड़ा चेक करके लीजिए प्रॉपर फीडिंग लेता है कि नहीं। वीडियो मांगिए सेलर से, कहीं से भी आप लो, तो फिर आपको लाइक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब बात करते हैं उनका बिहेवियर के ऊपर। बहुत लोग मुझे ये बोलते हैं कि alligator gar अटैक करता है, ठीक है, ह्यूमन को मार सकता है, ये कर सकता है, ये सब फेक र्यूमर्स है गाइस। देखिए, alligator gar बहुत ही डरपोक टाइप का फिश है। आप पानी में अगर जाओगे तो वो लाइक आपके सामने तो आएगा, बट वो इंसान का सामने ज़्यादा जाता नहीं है, वो खुद डर के भाग जाता है। तो मेरा भी वैसा है, मैं तो उसको हाथ भी लगाता हूँ कुछ नहीं करता है, ठीक है। बहुत लोग बोलते हैं कि alligator gar आपको चबा जाएगा, ये कर लेगा, ऐसा नहीं है गाइस, वो एक मछली है। हाँ, उसका टीथ है बहुत ही शार्प, जो आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर वो एक बार आपका हाथ पकड़ लिया, कहीं भी कुछ पकड़ लिया, बहुत मांस एकदम उखड़ के वो मतलब डैमेज कर सकता है, क्रिटिकल डैमेज, ठीक है। आप रिवर मॉन्स्टर में भी देखे होंगे, जेरेमी वेट का भी बहुत बार अटैक किया है।
तो जनरली वो बहुत साई टाइप का फिशेस होता है एंड जनरली वो अटैक नहीं करता है। हाँ, उससे छोटा फिशेस जो भी रहेगा उनको वो अटैक कर सकता है, ठीक है। बट ह्यूमन को ऐसे मार दिया है alligator gar, ये आज तक लाइक मैं नहीं सुना हूँ, ठीक है। आप लोग कमेंट कीजिए ये वाला पॉइंट को लेकर। अब बात करते हैं इसका डिजीजेस के ऊपर, क्या क्या बीमारी होता है इनको। तो जनरली गाइस alligator का लाइक बहुत स्ट्रॉन्ग फिश है, दूसरा फिश इसको बहुत ही कम मैं देखा हूँ मारा है, बट बहुत सारे डिजीजेस है जो इनको होता है। पहला है लाइक स्पाइन ब्रेक जो मैं बोला, जुवेनाइल जो छोटे साइज में होता है, बहुत बार होता है ये। जब भी आप लोग थोड़ा हेल्दी देख के लेना चाहिए, प्रॉपर फीडिंग लेता है कि नहीं वो आप चेक कीजिएगा, नहीं तो लाइक उनका स्पाइन ब्रेक हो जाता है बहुत टाइम, ठीक है। सेकंड हो गया लाइक एक्सेसिव, अगर आप पानी चेंज करोगे हमेशा तो उसका स्लाइम कोट चल जाएगा एंड स्लाइम डिजीज़ होता है, बहुत सारे बीमारी होता है उनसे उसका, ठीक है, एक्सटर्नल। एक और प्रॉब्लम हो गया गाइस, अगर आप उल्टा सीधा कुछ भी खिलाओगे छोटे alligator gar को तो उसमें उसका इंटरनल पैरासाइट्स हो सकता है, ठीक है। एकदम छोटा साइज का alligator gar को आप चिकन लिवर, चिकन ये सब अवॉइड कीजिए, लाइव गप्पीज, मार्केट का फिश ये सब दीजिए। बड़े साइज को आप कुछ भी खिला सकते हो, डजेंट मैटर। तो थोड़ा खाना जहाँ से आप लोगे सोर्स थोड़ा चेक कीजिए, अच्छे से क्लीन कीजिए, बेटर है आप उनको एक बार फ्रीज़र में रख लीजिए सो that bacteria जो भी रहेगा वो मर जाए। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली पानी का क्वालिटी, पानी अगर आप सही से नहीं रखोगे तो डेफिनेटली alligator gar क्यों नहीं, कोई भी फिश का प्रॉब्लम होगा, ठीक है, not only alligator gar. तो पानी भी आपको साफ़ रखना होगा, अच्छा फिल्ट्रेशन यूज़ करना होगा। alligator gar बहुत वेस्ट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। नेक्स्ट ये भी क्वेश्चन मुझे हर टाइम लाइक बहुत लोग पूछता है, कौन सा फिश सबसे हार्डी है मॉन्स्टर कैटेगरी में। तो मैं तो alligator gar को ही वोट करूँगा। arapaima भी उतना हार्डी नहीं है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं बता रहा हूँ। alligator gar बहुत हार्डी है, इसको कोई भी किसी चीज़ का टेंशन नहीं है। हाँ, अगर पानी में कुछ प्रॉब्लम होता है तभी ये इफेक्ट होता है। अगर पानी बहुत ठंड हो गया तब ये फीडिंग बंद कर देगा, अगर पानी बहुत गर्म हो गया तब भी प्रॉब्लम है, ठीक है। अदर देन that इसको किसी से भी कोई मतलब नहीं, बहुत स्ट्रॉन्ग फिश है एंड कोई भी इसका प्रॉब्लम नहीं होता। दूसरा कुछ भी लाइक जैसे आई का प्रॉब्लम हो गया, एक्सटर्नल वुंड, कुछ नहीं होता है, ठीक है। arapaima से भी बहुत स्ट्रॉन्ग फिश है alligator gar. सो गाइस ये था मेरा alligator gar फिश के ऊपर एक्सपीरियंस सो फार, जितना मुझे पता है मैं आप लोग को बताया। आगे और भी अगर कुछ मुझे इन्फो मिलता है, ठीक है, जो भी मैं एक्सपीरियंस करूँगा मैं आप लोग के साथ डेफिनेटली शेयर करूँगा, ठीक है। एंड जो भी बोलते हैं alligator gar को मैं 3 फीट टैंक पे रख लूँगा, जो भी सेलर सजेस्ट करते हैं, लाइक मैं ये भी देखा हूँ बड़े बड़े सेलर, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, एक छोटा सा 3 फीट टैंक में बोलेगा 3 arowana रखो, मतलब अपना प्रॉफिट के लिए, मतलब फ़िश को वो मारने के लिए रेडी है, तो क्या यार कुछ भी, arapaima को भी बोलता है 4 फीट टैंक पर रह लेगा। सीरियसली भाई रखो मेरा arapaima को, रखो तुम 4 फीट टैंक में, आधा घंटा में तुम्हारा कांच तोड़ देगा, ठीक है। तो इन the end में यही बोलूँगा गाइस, हमेशा google में जो लिखा है वो देख के आप डिसाइड मत कीजिए। लाइक कुछ कुछ तो मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है गाइस। alligator gar को गाइस ये लोग ऑप्टिमम खिलाता है, छोटा दाना वाला, बोलता है पेलेट ट्रेन है, पेलेट खा के रह लेगा लाइफ टाइम। क्या यार कुछ भी। तो हम लोग के साथ अगर आप लाइक डील करना चाहते हैं फ़िश, हम लोग प्रॉपर आपको गाइडेंस देंगे कौन सा फ़िश किसके साथ रहेगा, ठीक है। अगर आपका टैंक छोटा है आप फ्लोरिडा का स्पॉटेड गार रखिए। अगर आपका फ्यूचर में अपग्रेड का प्लान है पॉन्ड बनाने का, तब alligator gar बाय कीजिए, ठीक है। एंड मैं मार्केट प्राइस आप लोग को बता दे रहा हूँ। अभी गाइस एक छोटा सा alligator gar आपको लाइक 750-800 का बीच में मिल जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ का मैं प्राइस बता रहा हूँ, बाहर में और भी प्राइस हाई में सेल होता है। सो ये था गाइस आज का वीडियो, और भी वीडियो आएगा। एंड रेस्क्यू का भी मुझे बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं, मुझे एकदम टाइम नहीं मिल रहा है। जब भी पॉसिबल होगा मैं रेस्क्यू करूँगा फेसेस। एंड मेरा शॉप का अपडेट भी मैं दिखाऊंगा, ठीक है। मतलब स्टॉक तो ख़त्म हो ही जा रहा है, एक हफ्ते में जो भी ला रहा हूँ ख़त्म हो जा रहा है, कुछ कुछ बचा हुआ रहता है। एंड मुझे भी स्टॉक बढ़ाना होगा, बहुत ऑर्डर आ रहा है, तो उसके ऊपर भी मैं थोड़ा सोच रहा हूँ। And by the way guys, oxygen cylinder भी हमारे पास आ गया है, तो ऑल ओवर इंडिया पे कहीं पे भी आपको फ़िश अगर मंगवाना है हमारे शॉप को कांटेक्ट कीजिए, SPV aquarium shop. Description में आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। इसमें कोई भी पार्टनरशिप नहीं है, पूरा मेरा खुद का अकेला शॉप है। एंड शिपिंग भी चल रहा है बहुत जगह पर, जहाँ भी ट्रेन अवेलेबल है हम लोग वहाँ पर शिपिंग कर रहे हैं, ठीक है। ये आप कुछ वीडियो से आप देख सकते हो। सो ये था गाइस आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ, एंड सब्सक्राइब कीजिए गाइस, ठीक है। चलो have a nice day, peace.